तो फ्रेंड, आज के Video Series के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं conversion of regular expression to finite automata, यानी Regular Expression को किस तरीके से हम Finite Automata में कन्वर्ट करेंगे। तो उसके लिए बेसिकली तीन चार स्टेप होते हैं जिनका फॉलो करना ज़रूरी होता है। तो इससे प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक को TOC के अंदर कवर अप किया है, तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो देख लीजिएगा। आपका जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो प्रिपरेशन है वो हो जाएगा और न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी उसमें आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहला स्टेप हम क्या इसमें फॉलो करते हैं, पहला कह रहा है कि design a transition diagram for the given regular expression using the NFA with epsilon move. यानी हम क्या करेंगे, जो हमारा जो Regular Expression दिया रहेगा उसके मदद से हम NFA with epsilon move बनाएंगे उसके ट्रांजिशन डायग्राम के द्वारा। स्टेप सेकंड में हम क्या करेंगे, convert NFA with epsilon to NFA without epsilon, यानी जो हमने एप्सिलॉन मूव के माध्यम से जो हमने जो एनएफए है उसको बनाया, उसमें हमें क्या करना है, एप्सिलॉन को रिमूव करना है। थर्ड स्टेप में हम क्या करेंगे, convert the obtained NFA to equivalent DFA, यानी जो हमारा एनएफए बना रहेगा उसको हम लोग डीएफए में कन्वर्ट करेंगे। क्लियर? तो ये हमारा स्टेप फॉलो होगा। एग्जाम्पल आपके सामने मौजूद है। यहाँ पे कह रहा है कि design a finite automata from a given regular expression one zero plus zero plus one one star zero one. तो इसको हमें क्या करना है, चेंज करना है। तो इसमें ये रूल फॉलो होगा। यहाँ पे अगर आप देखें, सबसे पहले Regular Expression दिया है उसको हम लोग NFA with epsilon move बनाना है, उसके बाद हमें बनाना है एनएफए, उसके बाद उसका डीएफए। ये हमें रूल फॉलो करना है। तो स्टेप वन में जो हमारा जो एक्सप्रेशन दिया हुआ है उसको हमने क्या किया, क्यू जीरो मान लिया इनिशियल को, और क्यू एफ मान लिया हमने क्या, फाइनल स्टेट को, और यहाँ पे ये जो लैंग्वेज दिया हुआ है उसको अब क्या करना है, कुछ नहीं करना है। स्टेप सेकंड में हमें क्या करना है, अलग अलग सेपरेट करके उसको लिखना है। वन जीरो वाला टर्म एक तरफ हो जाएगा, और ये जो आपको प्लस वाला ये टर्म दिख रहा होगा, यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, ये जो प्लस वाला टर्म दिख रहा है इसको हमने नीचे लिख दिया। उसके बाद हमें क्या करना है, इसको भी ब्रेक करना होगा, तो हमने इसको ब्रेक किया। तो स्टेप नंबर थर्ड में हमने इसको ब्रेक किया तो वन जीरो भी ब्रेक हो गया, और जीरो प्लस वन वन एक तरफ और जीरो इंटू वन आपका एक तरफ हो गया। अब फिर जीरो और वन को हमें एक तरफ ब्रेक करना होगा स्टेप फोर के अंदर, तो हमने जीरो प्लस वन वन को एक तरफ किया, one zero as it is, और यहाँ पे जीरो वन हमने लिख दिया। उसके बाद हमें क्या करना है, इसके मदद से जो हमारा जो क्या कहते हैं डीएफए होता है उसको हमें बनाना है। तो हमने क्या किया, इसके मदद से हमने इसको क्रिएट किया। तो वो एक दो बार आप प्रैक्टिस करेंगे चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और इस डायग्राम की मदद से हमने क्या किया, सबसे पहले इसके ट्रांजिशन टेबल को बनाया और इसके ट्रांजिशन टेबल की मदद से हमने इस डीएफए को बना लिया जो कि इसके इक्विवेलेंट आ रहा है। ओके, उसके बाद फ्रेंड अगला क्वेश्चन है, एग्जांपल के तौर पे आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा सीखेंगे, और जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे चीज़ें क्लियर नहीं होंगी, इस बात को आप मान के चलिए। तो यहाँ पे आपका कंप्लीट हो जाएगा। और ये आपका अगला क्वेश्चन है, construct a finite automata for the regular expression zero star one plus one zero. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से आप रूल को फॉलो करेंगे। कुछ नहीं करना है, पहले Regular Expression को एनएफए विथ एप्सिलॉन से बनाना है, उसके बाद उसमें से एप्सिलॉन रिमूव करना है, then उसके बाद एनएफए बनाना है, उसके बाद उसका डीएफए बनाना है। यही रूल को फॉलो करना है, यही प्रॉपर्टी को आपको फॉलो करना है। अगर वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कीजिएगा। जल्दी मिलता है इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you.